Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, वेदांता को लेके कई सब्सक्राइबर, नॉन सब्सक्राइबर, सब्सक्राइबर सभी जो भी एंट्री लिए हैं सभी लोग पैनिक में हैं कि अरे यार वेदांता में क्या हो रहा है, वेदांता चार सौ रुपये वाला स्टॉक आधा हो गया फिर भी और गिर रहा है। ऐसे कई लोगों के कई क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक ही बात समझा देता हूँ, वेदांता अगर आप स्टॉक खरीद रहे हो, पोजीशन के लिए भी खरीद रहे हो, तो एक याद रख के खरीदना कि इसके अंदर डिविडेंड मिलता है, ठीक है। अगर आपको स्टॉक प्राइस का लॉस भी हो रहा है तो उसके बेसिस पे आपको जो डिविडेंड मिलेगा वो उससे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो आप अगर वेदांता को खरीद रहे हो पोजीशन के बेसिस पे तो उसमें ये भी याद रखो कि अगर पोजीशन में लॉस हो रहा है तो वेदांता डिविडेंड देके वो लॉस रिकवर करेगा। उसके बाद स्टॉक प्राइस ऊपर जाके कंप्लीट लॉस रिकवर करके आप कंप्लीट प्रॉफिट में आओगे, ठीक है। और वेदांता पिछले चार महीने से डिविडेंड नहीं दिया है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस नवंबर और दिसंबर के महीने में वेदांता डिविडेंड दे। मुझे लग रहा है कि वेदांता डिविडेंड देगा क्योंकि एक साल में तीन से चार बार डिविडेंड देता है और ऑलरेडी तीन बार डिविडेंड दे चुका। बारह रुपये, twenty rupees, fifty one point fifty पैसा बस डिविडेंड ही दिया है। अगर जो आदमी लाख रुपए भी इन्वेस्ट करके इसके अंदर बैठा है, फॉर एग्जांपल सौ क्वांटिटी लेके बैठा है, सौ क्वांटिटी बीस हज़ार का लिया है, तो उसको तो नॉर्मली इसके अंदर अच्छा खासा डिविडेंड का पैसा ही आया है। समझ गए आप। यहाँ पे बारह रुपये, यहाँ पे बीस रुपये, फिफ्टी वन पॉइंट अच्छा ही पैसा डिविडेंड का बना है इसके अंदर। तो बस मैं आपको सजेस्ट ये करना चाहता हूँ कि अगर वेदांता में एंट्री ले रहे हो तो डिविडेंड का भी सोच के लो, ठीक है। स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल है जिसका रिजेक्शन के वजह से ये नीचे गिर गया यहाँ से ऊपर जाके। अब ये हो सका तो प्रीवियस ब्रेकआउट पे आएगा, नहीं तो नया जो ब्रेकआउट बनाया है यहाँ से ही सपोर्ट पकड़ेगा। अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हो तो मैं बोलूँगा कि आप डेफिनेटली इसमें एंट्री ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि स्टॉक यहाँ पे क्या कर रहा है, स्टॉक ऑलरेडी ओवरसोल्ड हो चुका और बाइंग भी हो गया। उसके बाद जो पोजीशन ये बना रहा है माइनस एटी सिक्स का बना रहा है और नॉर्मल जीरो के पोजीशन से न्यूट्रल से ऊपर जाएगा। क्यों ऊपर जाएगा? क्योंकि माइनस लेवल पे इम्प्रॉपर सेलिंग जिधर बायर ट्रैप किया, क्योंकि बायर को एग्जिट करवाते ही ये लोग ऊपर लेके जाएंगे स्टॉक को। और दूसरा स्टॉक कंप्लीट ओवरसोल्ड में है और स्टॉक इस बार ओवरसोल्ड नहीं हुआ, इसका मतलब स्टॉक यहाँ पे सस्टेन कर गया, इससे ज्यादा स्टॉक नीचे जाने वाला नहीं है। तो बस मेरा आपसे यही विनती है कि स्टॉक में एंट्री ले लीजिए, जो ऑलरेडी एंट्री लिए हैं होल्ड करिए, कुछ भी पैनिक होने वाली बात नहीं है। न्यू पोजीशन लेवल है, जो ऑलरेडी एंट्री लिए है दोस्तों आप एवरेज करने की मत सोचो, ठीक है। इसके अंदर जो बाइंग है टू फिफ्टीन से लेके टू टेन के अंदर आप बाइंग कर सकते हैं। इसके अंदर मैं टारगेट दे रहा हूँ, एवरेज नहीं बता रहा हूँ, टारगेट इसके अंदर टू ट्वेंटी फाइव है, टू फोर्टी है, फाइनल टारगेट हमारे टू सेवेंटी है और मैं टू सेवेंटी तक ही लेके चल रहा हूँ। और अभी के लिए स्टॉक के अंदर जो एवरेज रहेगा दोस्तों, एवरेज अभी मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी ऊपर वाले भी खरीदे, ऊपर वाले नीचे वाले कहीं पर भी खरीदे, एवरेज करेंगे तो प्राइस कहाँ पे आना चाहिए, टू ट्वेंटी फाइव के नीचे आना चाहिए, तो ही उसे हम लोग प्रॉपर एवरेज मानेंगे, समझ गए। तो यही था मेरा अपडेट वेदांता पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.